The master Prakash classes YouTube channel आप सभी लोगों का स्वागत करता है। तो 17 अक्टूबर यानी कि रविवार को आपके जूनियर शिक्षक भर्ती की परीक्षा होने वाली है और इसमें करंट अफेयर्स एक महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है। यहाँ पर हम लोग पिछले आगे के चार पाँच दिनों के लिए एक करंट अफेयर्स की सीरीज चलाने वाले हैं, जिसमें एक प्रैक्टिस सेट में टोटल आपके पास 20 प्रश्न रहेंगे और टोटल कितने प्रैक्टिस सेट हमें सॉल्व करना है 30। तो कुल मिला के आपके पास 600 टोटल प्रश्न हैं प्रैक्टिस करने के लिए, यानी कि आपके परीक्षा तक 600 प्रश्नों का हम लोग प्रैक्टिस करने वाले हैं करंट अफेयर्स में, और 600 प्रश्न बहुत ही पर्याप्त होते हैं आपके रिवीजन के लिए। तो चलिए फटाफट अपने आज के प्रैक्टिस सेट के प्रश्नों को देखते हैं और एक दिन में कम से कम पाँच या छः प्रैक्टिस सेट हम लोग बनाएंगे, तभी आपके ये 30 प्रैक्टिस सेट आपकी परीक्षा तक ख़त्म हो पाएंगे। यानी कि रविवार से पहले पहले, आपके एग्ज़ाम देने के पहले पहले आपको 600 प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट सॉल्व कराना है, इसकी पूरी गारंटी है। तो चलिए आज का अपना पहला प्रश्न सॉल्व करते हैं। हमारे पहले प्रश्न में है महालेखा नियंत्रक, जिसको हम लोग सीजीए द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार केंद्र सरकार का राजकोषीय घाटा जून 2021 में वार्षिक अनुमान का कितने प्रतिशत रहा? तो जो राजकोषीय घाटा है जो वो वार्षिक अनुमान का कितने प्रतिशत है और इसको किसने बताया है? सीजीए ने बताया है। तो कौन सा विकल्प सही रहेगा? आपका पहला वाला विकल्प 18.2% बिल्कुल सही है। यहाँ पर सारे आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न मिलने वाले हैं। जो प्रश्न आपको नहीं आता उसके बारे में डिटेल में जाके इस किसी बुक से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न पर। किस भारतीय ने प्रतिष्ठित Bill Eisner comic industry award जीता है? तो ये अवार्ड किसने जीता भैया? ये अवार्ड आनंद जी ने जीता है, आनंद राधाकृष्णन। विकल्प ए हमारा बिल्कुल सही रहेगा। दूसरे नंबर पर चलते हैं। भारत और इंडोनेशिया के बीच में coordinate patrol C O R P A T CORPAT का कौन सा संस्करण हिंद महासागर में आयोजित हुआ था? तो इसके बारे में आप डिटेल पढ़िएगा। यहाँ पर छत्तीसवां संस्करण था। पहला वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही है। जो भी अगर आपको प्रश्न के आंसर पता है तो उसको कमेंट बॉक्स में फटाफट आप लिखते चलिए। चौथे नंबर पर चलते हैं। के टू, के टू कौन है? भारत का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है, पर पहुंचने वाले दुनिया के सबसे कम उम्र के पर्वतारोही कौन हैं? तो सबसे कम उम्र के इंसान कौन है के टू पर पहुंचने वाले? चौथे नंबर में आपका कौन सा विकल्प सही होगा? काशिफ, काशिफ सहरोज, काशिफ आपका विकल्प सही है। विकल्प भी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है। विश्व हेपेटाइटिस दिवस यानी विश्व हेपेटाइटिस डे कब मनाया जाता है, इस चीज़ को कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइएगा। और यहाँ पर बताना है विश्व हेपेटाइटिस दिवस पर किस राज्य ने मॉडल हेपेटाइटिस बी उपचार केंद्र शुरू किया है? तो मॉडल हेपेटाइटिस बी का उपचार केंद्र किस राज्य ने शुरू किया है? यहाँ पर आपका विकल्प सी वाला मणिपुर बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं। मानव तस्करी के विरुद्ध विश्व दिवस 2021 का क्या विषय था?
तो तबीयत थोड़ा सा ख़राब है, सर्दी जुकाम बुखार है, अगर कुछ दिक्कत हो आवाज़ में तो उसको आप एडजस्ट कर लीजिएगा। इसमें आपका पहला वाला विकल्प victims wines voice land the way, ये आपका विषय था, पहला विकल्प आपका बिल्कुल सही रहेगा। मिस इंडिया यूएसए 2021 का खिताब किसने जीता है? तो इसका खिताब जीता है बदेही जी ने। विकल्प सी आपका बिल्कुल बिल्कुल सातवें प्रश्न के लिए सही है। आठवें नंबर पर चलते हैं। किस देश में स्थित सिटियो वर्ल्ड मार्क्स को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की सूची में शामिल किया गया है? तो ये वाला जो स्थान है ये किस देश में है? तो ये आपके कहाँ पर है? ये आपके ब्राज़ील में है। पहला वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं। भारत में कितने बाघ अभ्यारण्यों को global conservation assured tiger standard C A T S की मान्यता मिली है? तो भारत के कितने बाघों को यह मान्यता दी गई है? नौवें नंबर में आपका टोटल चौदह बाघ, यानी कि सी वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं। Yellowstone national park global sorry global warming के कारण खतरे में है, यह किस देश में है? तो येलो स्टोन नेशनल पार्क जो है वो कहाँ पर है? दसवें नंबर में आपका ये जो पार्क है वो अमेरिका में है। विकल्प बी आपका बिल्कुल सही रहेगा। ग्यारहवें नंबर पर चलते हैं। I S S F shooting विश्व कप में राही सरनोबत ने कौन सा पदक जीता है? तो इन्होंने कौन सा पदक जीता है I S S F shooting विश्व कप में? तो ग्यारह नंबर में आपका सी वाला विकल्प स्वर्ण पदक जीता है। विकल्प सी आपका बिल्कुल सही रहेगा। बारह नंबर चलते हैं। किस शहर में कोरोना वायरस का पता लगाने के लिए फेस स्कैनर का उपयोग किया जा रहा है? तो फेस स्कैनर कहाँ पर लगाया गया है? बारह नंबर में आपका आबू धाबी, विकल्प बी वाला बिल्कुल सही रहेगा। तेरह नंबर चलते हैं। कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन में शामिल हुआ है? अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन का कार्यालय भारत में है, भारत के गुड़गांव में है। तो कौन सा देश शामिल हुआ है? इसमें ग्रीस शामिल हुआ है। तो आपका सी वाला विकल्प यहाँ पर बिल्कुल सही रहेगा। चौदह नंबर बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Dobhi Durgapur natural gas pipeline को देश को समर्पित किया है। इस पाइपलाइन की टोटल लंबाई कितनी है? डोभी दुर्गापुर गैस पाइपलाइन की जो लंबाई है वो कितना है? वो है आपका 348 किलोमीटर, यानी कि विकल्प सी वाला बिल्कुल सही रहेगा। पंद्रह नंबर बढ़ते हैं। प्रतिष्ठित आकाशवाणी संगीत समारोह का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? तो इसका नाम बदलकर पंडित भीमसेन जोशी के नाम पर रखा गया है। पहला वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही रहेगा। सोलह नंबर चलते हैं। कौन सा मंत्रालय वित्तीय वर्ष 2021-22 के दौरान डेटा एनालिटिक्स में संचालित M C A twenty one version three point zero launch किया है?
तो भैया बहुत लंबा चौड़ा प्रश्न है, 16 नंबर का प्रश्न आप देख लीजिए, इसमें कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? कॉरपोरेट कार्य मंत्रा जो मंत्रालय है, विकल्प सी वाला आपका इसमें बिल्कुल सही है। जल्दबाजी में कभी-कभी थोड़ी बहुत गलतियां हो जाती हैं बोलने में, उसको आप इग्नोर कर दीजिएगा। 17 नंबर पे आगे बढ़ते हैं। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के समग्र शिक्षा अभियान के तहत आने वाले स्कूलों एवं छात्रावासों का नाम किसके नाम पर रखने का फैसला किया गया है? तो ये तो बहुत ही आसान प्रश्न है। यहाँ 17 नंबर में आपका विकल्प डी सुभाष चंद्र बोस आपका बिल्कुल सही रहेगा। आईपीएल 2021 के लिए कौन सी कंपनी प्रायोजक है? तो ये तो आप मैच देख ही रहे होंगे किसमें, टीवी पर, और किसका प्रचार बार बार आता है? तो आता है प्रचार वीवो का, यानी कि पहला वाला विकल्प यहाँ पर हमारा सही रहेगा। 19 नंबर पर चलते हैं। उनतीस उनतालीस में अगरतला इंटरनेशनल बुक फेयर का विषय क्या था? तो इसका जो विषय था एक त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा, आपका विकल्प बी वाला ये आपका बिल्कुल सही है। और इस प्रैक्टिस सेट के आखिरी प्रश्न पर चलते हैं। एक पुस्तक है मी टू, इसके राइटर कौन है? तो मी टू जो पुस्तक के राइटर हैं, बहुत ही फेमस बुक है, उसके राइटर है करण पुरी, यानी कि विकल्प डी वाला आपका बिल्कुल सही रहेगा। तो इस प्रैक्टिस सेट में टोटल हम लोगों ने 20 प्रश्नों को सॉल्व किया है। आप लोग शिक्षक भर्ती की तैयारी लगातार करते रहिए और चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अपने अगले किसी प्रैक्टिस सेट में। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।